नमस्कार दोस्तों, मैं Pragati singh अपने YouTube channel learn with fun में आप सभी परिवार का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। और आज हम लोग हिस्ट्री का क्लास सिक्स का फिफ्थ चैप्टर पढ़ेंगे, जिसका हेडिंग है kingdoms, kings and and an early republic. अब देखिए, ये तो फिफ्थ चैप्टर हो गया। एक्चुअली इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि इस पूरे हिस्ट्री में क्लास सिक्स में टोटल इलेवन चैप्टर्स हैं, जिसमें से जो फर्स्ट था वो what, where, how and when, जो हम लोगों ने पढ़ लिया। सेकंड भी from hunting, gathering to growing foods भी हम लोग ने पढ़ लिया। जो थर्ड है इन द अर्लीस्ट सिटीज़, वो मैंने पढ़ा दिया, एक्चुअली वो अपलोड नहीं हुआ है तो वो मैं अपलोड कर दूंगी। जो फोर्थ है what books and burials tells us, वो भी मैंने पढ़ा दिया, उसको अपलोड कर दिया है। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग उसे पढ़िएगा, आप लोग को सारी चीज़ें समझ में आएंगी। आज हम लोग फिफ्थ चैप्टर पढ़ेंगे kingdom, kings and early republic. इसके बाद जो सिक्स चैप्टर है वो न्यू क्वेश्चंस एंड आइडियाज़ है। सेवेंथ है Ashoka the emperor who gave up war. Then eighth है vital villages, thriving towns. Then ninth है traders, kings and pilgrims. Tenth है न्यू एम्पायर्स एंड किंगडम्स और इलेवेंथ और लास्ट है buildings, paintings and books. So these are the, these are the chapters which we will study in this video. So अब देखिए हम लोग का ये जो फिफ्थ चैप्टर के kingdom, kings and early republic, तो इससे पहले वाले चैप्टर में हम लोग ने पढ़ा था जो what books and burials tells us कि कैसे हम लोग आज जान पाए कि कौन कौन से बुक्स थी, कौन ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ बुक थी, उसके बाद से कितने वे, वेद होते हैं, तो वो वाली, अ, सब, अ, सारी चीज़ें हम लोग ने पढ़ ली। उसके बाद से जो चीज़ें होती हैं जो दफन की जाती हैं तो उसमें क्या क्या होता था, उसमें भी एक तरह का, अ, क्लास, अ, डिफरेंस होता था कि जो अमीर लोग थे वो लोग बहुत सोने चांदी, अ, गोल्ड और ग्रेन्स इन सब के साथ उनको दफनाया जाता था। जो अमीर थे ये सारी चीज़ें, जो गरीब थे उन्हें बहुत कम चीज़ों से दफनाया जाता था। तो ये सब कुछ हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा। अब देखिए इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे कि how some man become rulers. कैसे यहाँ पे देखिए एक इलेक्शन डे वाला चीज़ दिया कि Shankaran woke up to see his grandparents all ready to go and vote. They wanted to be the first to reach the polling booth. Why? Shankaran wanted to know where they so excited. Somewhat impatiently his grandfather explained, who can choose, we can choose our own rulers today. तो ये तो आज की कहानी है कि हम लोग अपने जो नेता होते हैं उनको चुनते हैं, अपने रूलर्स को। बट पहले में कैसे, अ, अ, जो मेन थे वो कैसे रूलर्स बने, कैसे उन्होंने रूलिंग की, ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे देखिए कि चूजिंग लीडर्स और rulers by voting is something that has become common during the last fifty years और so. How did man become rulers in the past? Some of the rajas we read about in chapter 4th were probably chosen by the Jana. Jan log ke dwara, the people, but around 3000 years ago, 3000 varsh pehle, we find some changing taking place in the ways in which rajas were chosen.
Some men now become recognized as raja by performing very big sacrifices. जो भी बड़े बड़े सेक्रीफाइसेस परफॉर्म करता था तो उसे हम राजा बोल देते थे। और ये कौन, ये किसके द्वारा चुने जाते थे? तो ये जन के द्वारा चुने जाते थे। द अश्वमेध और horse sacrifice was one such ritual. A horse was let loose to wander freely and it was guarded by the Raja's men. If the horse wandered into the kingdom of other rajas and they stopped it, they had to fight. If they allowed the horse to pass, it meant that they accepted that the Raja who wanted to perform the sacrifice was stronger than them. तो ये था हम लोग ने अभी सबसे ज़्यादा कोई अगर कोई सीरियल चढ़ा है लॉकडाउन में तो वो है रामायण। रामायण में हम लोग अश्वमेध की, जो यज्ञ होता है उसकी भी स्टोरी हम लोग ने पढ़ी थी आगे उत्तर मध्यकाल में रामायण के। तो ये सारी चीज़ें हैं कि उसमें घोड़ा को जो है अश्वमेघ का जो घोड़ा होता है उसे छोड़ दिया जाता है और उसके बाद से और जो उसको अगर कोई रोकने की कोशिश करता था, यानी कि वो ये दर्शाता था कि वो जो रोका है वो राजा उस राज्य से बहुत स्ट्रांग है। तो ये सारी चीज़ें, तो इस तरह से जो भी बिग सेक्रीफाइसेस करता था उस राज, वो राजा उसको बोल दिया जाता था और उसको चुना, चुनने वाला जो था वो जन लोग थे। उसके बाद से देखिए यहाँ पे है the battle field and witnessed his exploits, chanted tales of his glory. His relatives, especially his wives and sons, had to perform a variety of minor rituals. हाँ, अब राजा की जो पत्नियां हैं या फिर उसके बच्चे हैं उनको डिफरेंट माइनर रिचुअल्स परफॉर्म करने हैं। The other raja was simply spectator. और कुछ राजा तो थे तो बिग सेक्रीफाइस करते थे, कुछ राजा कैसे कहे जाते थे कि राजा कि वो देखते थे, बैठ देख के बैठ, वो पहले बैठ जाते थे फिर देखते थे and watch the performance of the sacrifice. Priest perform the rituals included in sprinkling, उन पे जो है ये सैक्रेड वाटर छिड़का जाता था। The ordinary people, the wish और wishes also brought gifts. However, some people such as those who are regarded as Shudra by the priest were excluded from many rituals. तो ये सारी चीज़ें हैं कि कैसे राजा चुना जाता था। यहाँ पे देखिए वर्ण व्यवस्था को बताई गई, तो जो वर्ण व्यवस्था है वो चार है। देखिए the priest divided people into four groups called varnas. According to them, each varna has a different set of functions. पहले सबसे पहला जो वर्ण जात है उसमें क्या है, ब्राह्मण है। दूसरा जो है वो क्षत्रिय है। तीसरा जो है वैश्य है। तो जो फर्स्ट है वो उसका क्या काम है, Brahmins were expected to study and teach the Vedas, perform sacrifice and receive gifts. Second जो क्षत्रिय का क्या था, were the, they were the rulers, they were expected to fight battles and protect people. उनका काम था कि युद्ध करना, लोगों को प्रोटेक्ट करना। तीसरा था वैश्य या फिर they were expected to be, वो उनको farmers, herders, traders, both the Kshatriyas and the Vaishya could perform sacrifice. तो दोनों ही जो, ये दोनों जो है थर्ड और सेकंड जो है, ये दोनों ही कैटेगरी जो वर्ण की है वो सेक्रीफाइस परफॉर्म करने के लिए एलिजिबल थी। उसके बाद से फोर्थ कैटेगरी जो आती है, लास्ट वर the Shudras. शूद्र थे who had to serve the other three groups, जिनका काम क्या था कि जो तीन अदर ग्रुप्स हमने पढ़े, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, उनकी ये ये थ्री ग्रुप्स का ये सर्विस देते थे। Could not perform any rituals, इन्हें कोई रिचुअल्स परफॉर्म करने का कोई हक नहीं था। Often women were also group with the Shudra. Both women and Shudra were not allowed to study the Vedas. पहले जो स्त्रियों की जो जो दशा थी वो बहुत ही दयनीय थी, तो उसमें भी देखिए बोला रहा कि जो वुमेन्स थी वो भी शूद्र के कैटेगरी में आती थी, उन्हें कोई रिचुअल्स परफॉर्म नहीं करने दिया जाता था, उन्हें वेद पढ़ने नहीं दिया जाता था। The priest also said that these groups were decided on the basis of the birth. और जितने भी जो पंडित लोग थे उनका ये कहना था कि किसी का जो कि वो क्या है, क्षत्रिय है, ब्राह्मण है, शूद्र है, वैश्य है, वो उसके जन्म से ही हो, मतलब कि रिकॉग्नाइज्ड हो जाएगा। For example if one's father and mother were Brahmins one could automatically become a Brahmin and so on. अगर कोई ब्राह्मण किसी के माता पिता ब्राह्मण है तो उसका जो पुत्र होगा वो भी ब्राह्मण में होगा, माने उसे ब्राह्मण मान लिया जाएगा एंड सो ऑन। इसी वाली बात पे ना आखिर में जो हम लोग महाभारत पढ़े जिसमें कर्ण का है कि सूत पुत्र उन्हें कहा जाता है, लेकिन वो होते तो वो कुंती के ही पुत्र हैं, लेकिन कुंती उन्हें अपनी शादी से पहले के होते हैं तो उन्हें वो गंगा जी में वो ले जाती हैं, उन्हें वहीं पे रख देती हैं। तो उन्हें तो कोई जो कान्हा जो राधे जो होते हैं वो एक मछुआरे होते हैं वो उन्हें पालते हैं, तो वही वाली चीज़ है जो, और उन्हें सूत पुत्र कहा जाता है। तो बहुत उन्हें ये चीज़ लगती है कि वो तो कुंती के पुत्र थे, लेकिन उन्हें सूत पुत्र कहा जाता था क्योंकि कुंती ने माता ने तो उन्हें बहुत पहले ही छोड़ दिया था। तो देखिए वही वाली चीज़ है यहाँ पे कि जो जिस कुल में पैदा हुआ है। Then these include some craft person, hunters and gatherers as well as people who help perform burials and cremations. इनका क्या काम होता था कि ये जितने भी जैसे कोई मर जाता तो उन सारी चीज़ों को जलाना, उनकी प्रक्रिया करना, ये सब करते थे। उसके बाद से देखिए, उसके बाद से हम लोग ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आया भी हुआ है, इसे तीन बार आया है। ये देखिए पेंटेड ग्रे वेयर है ना, plates and bowls are the, अभी हम लोग ने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी कि डिफरेंट स्टेट में जो उनकी कलाकारियाँ, जो कल्चर्स हैं उनको और जो उसमें चीज़ें हैं उनको जीआई टैग मिला है। तो हम लोग ने टेराकोटा जो गोरखपुर में उसको जीआई टैग मिला है। तो वैसे ही पहले भी बहुत सारी चीज़ें थी जो वहाँ का स्पेशल जोग्राफिकल इंडिकेशन था। यहाँ पे देखिए कि painted grey ware, plates and bowls are the most common vessels made out of painted grey ware. तो पेंटेड ग्रे वेयर क्या था कि प्लेट्स और बाउल्स था, वो वेस, कॉमन वेसल्स थे जिसमें आ, हम लोग जो अब आज के दिन, आज के माहौल में जो लोग, जो भी मेहमान आते हैं उन्हें अच्छे अच्छे कटोरियों में, अच्छी अच्छी चीज़ों में जो स्पेशल लोग आते हैं उनके लिए रखते हैं, तो वैसे ही वो यूज़ भी होता था। These are extremely fine to touch with a nice smooth surface, perhaps these were used on special occasions पे for important people and to serve special food. तो ये क्या है, पेंटेड ग्रे वेयर, ये आपको नाम याद होना चाहिए। अब देखो जनपदास हम लोग पढ़ेंगे कि जनपदास कौन थे। Rajas who performed these big sacrifices were now recognised as being Rajas of Janapadas rather than Jans. इन्हें जन्स ना मान के वो जो बिग सेक्रीफाइसेस करते थे उनको रिकॉग्नाइज किया गया Janapadas. The word Janapadas literally means the land where the Jan set its foot. इसका लिटरली मतलब क्या होता है कि वहाँ जन जहाँ पे अपना पाँव रख दिए, यानी कि वहाँ का उनका सेटलमेंट हो गया, settle down. Some important Janapadas are shown on map 4. अब मैप आएगा तो मैं आपको बताऊंगी कि उसमें कहाँ कहाँ इंपॉर्टेंट जनपदास थे। Archaeologist have excavated a number of settlement in these Janapadas such as Purna Kila in Delhi, Hastinapur near Meerut. Hastinapur कैसे आप महाभारत अगर आपने देखा है लॉकडाउन में तो आपको सारी चीज़ें इससे कोरिलेट हो जाएंगी, सब कुछ समझ में आ जाएगा। And Atrand Ji Khera near Ita, near Eta, the last two are in Uttar Pradesh. They found that the people lived in huts and kept cattle as well as other animals. तो ये हम लोग जनपदास की स्टोरी पढ़े। उसके बाद से देखिए, they made earthen pots. Janapadas क्या बनाते थे? मिट्टी के बर्तन बनाते थे। सम ऑफ these वर कुछ ग्रे कलर में थे, कुछ रेड में थे। One special type of pottery found at these sites is known as painted grey ware. अगर पूछेगा कि एंशिएंट टाइम में जब हम लोग जो भी स्पेशल टाइप ऑफ पॉट्स जो पाए जाते थे या पॉटरी पाई जाती थी उसे क्या कहते हैं, तो वो पेंटेड ग्रे वेयर, इसका यही नाम है। ये आया भी है, इससे रिलेटेड जितने भी ट्रू फॉल्स हैं या फिर फिल इन the blanks है वो मैं दूंगी, तब आपको ये बताना होगा। As is obvious from the name, these grey pots had painted design, usually simple lines and geometric pattern. ये पूछता है कि उसकी क्या खासियत थी, तो या तो सिंपल लाइंस थी या ज्योमेट्रिक पैटर्न थे पेंटेड ग्रे वेयर के। उसके बाद से महाजनपदास कब आए? About twenty five hundred years ago some Janapadas became more important than others. वहीं जनपदास कुछ स्पेशल हो गए तो उन्हें महाजनपदास कहने लगा। Some of these are shown on map 4. Most Janapadas had a capital city. Many of these were fortified. This means that fortified का क्या मतलब होता है कि जो ह्यूज वॉल्स थे वुड के, ब्रिक्स और stone were built around them. उनके जो उनके चारों तरफ जो था वो ये बनाया गया था, तो इसको फोर्फिटेड कहते हैं। यानी कि बड़े-बड़े कुएं बना दिए गए लकड़ियों के, ब्रिक्स के या स्टोन के, ये सारे उनके अराउंड बिल्ड कर दिए गए, तो उन्हें हम महाजनपदास। और महाजनपदास कब आए तो 2500 इयर्स अगो। तो ये सारी चीज़ें थी जो हम लोग ने इसमें पढ़ा। इसमें देखिए आगे भी हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे महाजनपदास तो थे, उनका क्या रहन सहन था, उसमें क्या इंपॉर्टेंट फीचर्स थे, then कैसे जो जनपदास थे वही महाजनपदास बन गए। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम लोग पढ़ेंगे। अब देखिए जब हम लोग इसमें मैप आगे पढ़ेंगे तो बेसिकली जो है उस उस समय में 16 जनपद महाजनपद होते थे। तो 16 महाजनपद का भी वीडियो मैंने डाला, एकदम शॉर्ट ट्रिक में आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगे। तो अगर आप मेरे साथ हिस्ट्री पढ़ेंगे, ज्योग्राफी पढ़ेंगे, सिविक्स पढ़ेंगे तो आप लोग बहुत मज़ा आएगा, बहुत अच्छा लगेगा। अब देखिए यहाँ पे है कि forts were probably built because people were afraid of attacks from other kings and needed protection.
किले बनाए जाते थे। क्यों बनाए जाते थे? कि आप बनारस जाएँगे तो चुनार का किला अगर देखेंगे तो वो नदी के किनारे है और उसके अगल बगल कुछ भी नहीं है, पूरा नदी नदी है और उसके बाद से बहुत बड़े बड़े घिरे हुए थे। तो ये सारी चीज़ें थी। तो ये किस लिए होता था? क्यों? क्योंकि ताकि दुश्मनों से बचा जा सके। उसके बाद से it is also likely that some rulers wanted to show how rich and powerful they were by building really large, tall and impressive walls around their cities. यहाँ देखिए, इसीलिए मैंने डायग्राम भी दिया हुआ है। ये दिया हुआ है कि the fortification wall at Kaushambi, Kaushambi में ये फोर्टिफिकेशन किया गया वॉल से। This is a picture of remains of a wall made of bricks found near present day Allahabad. A part of it was probably built about 2500 years ago. तो जब भी आपको पूछेगा कि महाजनपदास कब आए तो वो 2500 साल पहले के आ चुके हैं। उसके बाद से देखिए, ये है कि कुछ लोग इसलिए बनाते थे कि कितने वो रिच है, पावरफुल है। Also in this way the land and the people living inside the fortified area could be controlled more easily by the king. तो ये जो वहाँ पे अथॉरिटी होती थी, जो पावर कंट्रोल करना होता था, वो बहुत आसानी से हो जाता था क्योंकि जो एरिया थे वो फोरफिटेड हो गए थे। Building such, uh, huge walls required a great deal of planning. Thousands, if not lakhs of bricks or stones had to be prepared. Thus, in turn, meant enormous labor provided possibly by thousands of men, women and children, and resources had to be found for all of this. तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम लोगों ने महाजनपदास में पढ़ा था कि वो अपनी दीवारों को सुरक्षित रखते थे और उसके अगल बगल बहुत बड़ी बड़ी दीवार बना देते थे जिसमें बहुत सारे मैन, वुमेन, चिल्ड्रन की, अ, रिसोर्स, अ, एज अ लेबर की आवश्यकता होती थी, रिसोर्स की आवश्यकता होती थी, थाउजेंड प्लानिंग्स की आवश्यकता होती थी। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम लोग ने पढ़ा। इवन पूरा जब हमने महाभारत देख लिया तो हम लोग को, हम लोग को सब कुछ पता है कि हस्तिनापुर कितना बड़ा था, हस्तिनापुर में फिर सबसे पहले कौन आए, उसके बाद कौन आए, तो ये सारी चीज़ें हैं। The new rajas now began maintaining armies. अब तो जो न्यू राजाज बने माने महाजनपदास, वो उन्होंने क्या किया कि अब वो आर्मी को रखने लगे। Soldiers were paid regular salaries and maintained by the king throughout the year. अब उन्हें प्रोटेक्शन चाहिए था, तो ए, पहला प्रोटेक्शन तो उन्होंने, अ, अपना, अ, जो है वो वॉल्स बिल्ड करके बना लिया। दूसरा था कि उन्होंने आर्मी रखने लगे, उन्हें, अ, हमेशा रेगुलर पेमेंट देने लगे। Some payments were probably made using punch marked coins. कुछ तो थे कि कॉइन्स देते थे, उसमें पंच मार्क रहता था। You will read, हाँ, हम चैप्टर 8 में इन सबको चीज़ों को पढ़ेंगे। उसके बाद से देखिए टैक्सेस। टैक्सेस की क्या व्यवस्था थी उस टाइम। As the rulers of the Mahajanapadas were building huge forts, maintaining big armies, they needed more resources and they needed officials to collect this. So instead of depending on occasional gifts brought by people, as in the case of the Raja of the Janapadas, they started collecting regular taxes. देखिए, बहुत सीधी सी बात है कि आज जब गवर्नमेंट को भी अपने, अ, एक्सपेंडिचर पे अगर उस को देखना पड़ता है तो एक्सपेंडिचर को उसको मीट करने के लिए उसे टैक्स लेना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें तो उस टाइम भी यही था कि वो लोग जो राजा थे वहाँ के वो बिल्डिंग को बना रहे थे, बिग आर्मीज को बना रहे थे, तो उन्हें कुछ ना कुछ जैसे जो ओकेजनल गिफ्ट्स उसके बावजूद भी उन्हें चाहिए था, तो इस, इसीलिए उन्होंने रेगुलर टैक्स लेना शुरू कर दिया, कलेक्ट करना शुरू कर दिया। Taxes on crops were the most important. किस पे सबसे ज़्यादा टैक्स लगता था? क्रॉप पे, क्योंकि तब एग्रीकल्चर ही जो मेन हुआ करता था ये, तो ये occasion occupation. This was because most people were farmers. Usually the tax was fixed at one sixth of what was produced. ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कितने पे टोटल प्रोडक्शन पे कितना लगता था, तो जो टैक्स था वो फिक्स होता था one sixth of what was produced, जितना भी प्रोडक्शन होगा उसका one six. This was known as भाग्य और, और शेयर, जिसको भाग्य या फिर शेयर कहते थे। अब देखिए तो ये सारी चीज़ें थी। अब एग्रीकल्चर में भी कुछ चेंजेस आए, वो क्या थे कि there were two major changes in agriculture around this time. One was the growing use of iron ploughshares. This means that heavy clayey soil could be turned over better than with a wooden plowshare, so that more grain could be produced. Oh, अच्छा सॉरी, हाँ ये सारी चीज़ें ना कि वो पहला जो हुआ मतलब एग्रीकल्चर के साथ साथ जो उसमें इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ हो जाते थे उनमें भी चेंजेस आए। तो वुडन जो प्लो शेयर्स है उनका यूज़ होने लगा instead of iron ploughshares, so that more grains could be produced. Second है कि पीपल बिगेन ट्रांसप्लांटिंग पैडी, वो पैडी बोने लगे लोग। This means that instead of scattering seed on the ground from which plants could sprout, uh, saplings were grown and then planted in the field. मतलब छींटने से वो लोग पहले क्या होता था कि छींट दिया जाता था और वो उग जाता था, तो अब इन्होंने सोचा कि क्यों ना हम उसको बोएँ अच्छे से ज़मीन में, और इस तरह से जो एग्रीकल्चर में चेंज आया, this led to increase production, इससे प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ as many more plant survive, बहुत सारे प्लांट जो है सर्वाइव हुए। However it was back breaking work, हाँ वो तो कमर तोड़ वाली जो वो काम होता था, बहुत सीधी सी बात है। आज भी generally slave man and women, Das and dasis and landless agriculture या फिर लेबरर्स जिसको कमकर्स कहते थे, had to do this work. तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमने चेंजेस इन एग्रीकल्चर में पढ़ा कि कैसे जो है वहाँ पे एग्रीकल्चर में चेंज आया, उसके इंस्ट्रूमेंट में चेंज आया, उसके बाद से खेती करने के तरीके में चेंज आया। दूसरा तो जा कि ये सेकेंड था कि पीपल जो है वो क्या ट्रांसप्लांट करने लगे, उन्होंने पैडी को ट्रांसप्लांट करना शुरू कर दिया। तो ये सारी चीज़ें हैं, उन्हें बोना शुरू कर दिया, बस उन्हें छींटना जो है और वो खुद से हो जाता था। उन्होंने सोचा कि इससे क्या होगा, प्रोडक्शन इतना ज़्यादा नहीं होगा, बहुत सारे प्लांट्स भी सर्वाइव नहीं कर रहे थे। तो ऐसे धीरे धीरे प्रोडक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा, बहुत सारे प्लांट सर्वाइव किए। और इन सारे काम को कौन करता था, दास या दासी करते थे या फिर कमकर्स कहते थे, जिन्हें लेबरर्स कहते हैं। A close look to Magadh. अब देखिए महाजनपदा सोलह है तो उसमें हम मगध के बारे में आज पढ़ेंगे कि Magadh became the most important Mahajanapada in about 200 years. Many rivers such as the Ganga and Son flowed through Magadh. Magadh के कौन कौन से दो गंगाएँ बहती थी? तो गंगा और Son. This was important for, क्यों इंपॉर्टेंट था? ट्रांसपोर्ट के लिए, वाटर सप्लाईज के लिए, making the land fertile. Parts of Magadh were forested. Elephants which lived in the forest could be captured and trained for the army. Forest also provided wood for building houses, carts and chariots. Besides, there were iron ore mines in the region that could be tapped to make strong tools and weapons. यानी कि अगर बहुत सीधी से बात की जाए तो फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। तो ये तो सारी चीज़ें थी वहाँ पे, लैंड भी, लेबर भी है, कैपिटल भी कितना अच्छा है, एलिफेंट्स को आर्मी की तरह यूज़ किया जाता है, फॉरेस्ट में बहुत सारी चीज़ें हैं, वुड जो बिल्डिंग हाउसेस के लिए है। उसके बाद से देखिए वेपन्स भी, कुछ स्ट्रॉन्ग टूल्स भी यूज़ किया जाता था। Magadh had very powerful rulers. अब देखिए कौन कौन से थे, B Bimbisara and Ajatasattu who used all possible means to conquer other Janapadas. Mahapadma Nanda was another important ruler. He extended his control up to the northwest part of the subcontinent. Rajgriha, present day Raj, Rajgriha in Bihar was the capital of Magadh for several years. तो अगर पूछा जाए कि बहुत सालों तक मगध का कैपिटल क्या था, तो वो हम लोग क्या बोलेंगे, राजगृह। और उसके बाद से later the capital was shifted to Pataliputra, जो प्रेजेंट डे में अभी पटना जिससे कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें थी जो हम लोग ने मगध में पढ़ी। यानी कि देखिए कितना अच्छा है, रिसोर्स अवेलेबल है, लैंड अवेलेबल है, लेबर अवेलेबल है, कैपिटल है, और वहाँ का जो ज-, जो कितनी अच्छी व्यवस्था है कि चार, अ, कैटेगरी में बांट दिया गया। तो वो सारी चीज़ें हैं जो इस महाजनपदा को यानी कि मगध को बहुत ही अबंडेंट अमाउंट में रिसोर्स प्रोवाइड करा रही थी। उसके बाद से देखिए more than two thousand, more than two thousand three hundred years ago a ruler named Alexander, कब आया था? तो तेईस, तेईस सौ वर्ष पहले। A ruler named Alexander who lived in Macedonia in Europe, जो मैसिडोनिया यूरोप में रहता था, wanted to become a world conqueror. वो सोचता था कि पूरी दुनिया को जीत ले। Of course, he didn't conquer the world, but he conquered parts of Egypt and West Asia. पूरी वर्ल्ड तो उनको नहीं कंक्वेयर कर पाया, but most of the parts जो इजिप्ट के थे और वेस्ट एशिया के थे उसने कंक्वेयर किया। फिर वो भारत आया, आया, reaching up to the banks of the Beas. कहाँ तक पहुँच पाया? इसके बीस के जो है बस वहीं के बैंक तक पहुँच पाया। When he wanted to march further eastwards, his soldiers refused. They were scared as they had heard that the rulers of India had vast armies of foot soldiers, chariots and elephants. तो देखिए कितना बड़ा बोल रहे हैं ना कि पहले के जो साम्राज्य थे उनके बारे में ही लोग सुन के वहाँ से उससे लड़ाई करने में डर जाते थे। तो ये सारी चीज़ें। दूसरा हम लोग वाजी पढ़ेंगे। वाजी क्या है? While Magadh became a powerful kingdom, Vajji with its capital at Vaishali, जो अभी बिहार में है, was under a different form of government known as Gana और Sangha. In a Gana और Sangha there were not one but many rulers. कितने, एक नहीं बहुत ज़्यादा रूलर्स होते थे। Sometimes even.
When thousands of men ruled together, each one was known as raja. तो सबको क्या बोला जाता था? राजा। और these Raja perform rituals together. और ये सारे राजा एक साथ क्या करते थे? जितने भी रिचुअल्स होते थे वो सारे परफॉर्म करते थे, रीति रिवाज। They also meet in assemblies and decide what had to be done and how through decisions and debate. For example, if they were attacked by an enemy, they meet to discuss what should be done to meet the threat. However, women, dasis and kamkars could not participate in these assemblies. तो पूछ देता कि कौन कौन नहीं, तो दासीज, दास, फिर वुमेन्स, इन सबको पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाता था। उसके बाद से देखिए हम लोग ये वाला जो चीज़ है ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसीलिए मैंने इसको इसको डाला है। ये है कि find Greece and Athens in your atlas. Around 2500 years ago the people of Athens set up a form of government which was called a democracy, which which lasted for about 200 years. All men over the age of 30s were recognized as full citizens. There was an assembly that met at least 40 times in a year. मतलब साल भर में जो है वो 40 बार होते थे। उसके बाद से अगर बात की जाए तो ये इस तरह से इंपॉर्टेंट मैटर्स जो थे वो सारे डिस्कस होते थे। फिर देखिए दिया हुआ है कि all citizens could attend these meetings. जितने भी सिटीजन्स थे वो इस सारे मीटिंग्स को अटेंड कर पाते थे। अपॉइंटमेंट होती थी बहुत सारी पोजीशंस के लिए, were made through lottery, lottery के through. Then all those who wanted to be chosen gave in their names and then some were selected through lottery. तो तो कुछ जो था अपना नाम देते थे और लॉटरी में जिसका नाम आता था उसको अपॉइंटमेंट मिल जाती थी उस पोजीशन के लिए। Then citizens were expected to serve in the army and the navy. However, women were not considered citizens. देखिए उस टाइम भी वुमेन्स को कंसीडर्ड सिटीजन में नहीं किया जाता था। Also many foreigners who lived and worked in Athens as merchants and crafts person did not have right as citizens. और उस टाइम भी ये वर्ण व्यवस्था थी, जितने भी जो नीच जिन्हें मान लिया जाता था वो उसको पार्टिसिपेट करने का कोई अधिकार नहीं था। Then besides there were several thousand slaves in Athens who worked in mines, fields, households and workshop. They too were not treated as citizens. देखिए पहले हम लोगों ने पढ़ा कि all citizens could attend these meetings, लेकिन उस सिटीजन्स में भी था कि ये ये लोग जो हैं वो नहीं उसमें अटेंड करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम लोग ने पढ़ ली। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था, मुझे बहुत अच्छा लगा कि हम लोग ने ये सारी चीज़ें पढ़ ली और ना ही ये डिफिकल्ट भी नहीं, क्यों? क्योंकि हम लोग ने मगध के बारे में पढ़ा, जनपदा किसे कहते हैं, महाजनपदा किसे कहते हैं, जना किसे कहते हैं। Then उस टाइम में जो पेंटेड ग्रे वेयर होता था वो क्या था, प्लेट्स एंड बाउल्स थे। यहाँ पे देखिए सम इंपॉर्टेंट डेज है। जो न्यू काइंड ऑफ राजा है वो कब आए, थ्री थाउजेंड ईयर्स अगो आए। महाजनपदास कब आए, two thousand five hundred years ago. ये सारी चीज़ें पूछता है, इसीलिए मैंने इसको डाला। Then Alexander का जो उसने आक्रमण किया था, invasion, composition of the दीर्घ निकाय, वो किसमें आता है? दीर्घ निकाय में। और दीर्घ निकाय का जो कंपोजिशन है, वो कब आया था? तो ते two thousand three hundred years ago end of the Ganas और Sanghas about fifteen hundred years ago देखिए, हम लोग ने गन्स या संघास पढ़ा, गना या फिर गनाज या फिर संघास पढ़ा तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हम लोग ने इस चैप्टर में पढ़ ली है। I hope मैंने वीडियो जानबूझ के बड़ा किया ताकि मैं सारी चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे से समझा सकूँ, आप सारी चीज़ों को समझ सकें। और वैसे भी अगर मैं बहुत छोटा बना देती तो टाइम पास तो करना नहीं है, ऐसे पढ़ना है कि हाँ ये चैप्टर समझ में आ जाए। तो इस तरह से हम लोग ने इस चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया। अब हिस्ट्री जो है बिल्कुल बोरिंग नहीं लगेगी। और हाँ सोलह जो महाजनपदास हैं उसका भी मैंने वीडियो बना दिया है ट्रिक के साथ, तो आप लोग प्लीज़ उसे देखिएगा, आप लोग को सारा जो सोलह जनपद है वो बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें थी जो हम लोग ने इस तरह से पढ़ी। हिस्ट्री बेसिकली हिस्ट्री जो है ज्योग्राफी और सिविक्स से बड़ी है, तो बट it's okay, सारी चीज़ें हम लोग कवर अप कर लेंगे। तो ये हम लोग ने इसमें पढ़ लिया। उसके बाद से अगर बात की जाए, इसमें ट्रू फॉल्स भी था, कुछ चीज़ें थी, तो अगर आप इसको अच्छे से सुन लेंगे कि क्या क्या चीज़ें थी, तो हम लोग ट्रू फॉल्स भी उतने ही आराम तरीके से बहुत जल्दी से कर लेंगे। तो एक बार समरी के फॉर्म में आ जाते कि हम लोग ने इसमें क्या पढ़ा कि कौन रूलर्स होते थे, कैसे रूलर्स को चूज़ किया जाता था, उसके बाद से कौन चूज़ करता था, तो उन्हें जन चूज़ करते थे। और जो जन में भी अगर जन के चूज़ तरह जो जनपदास थे उसमें जो मोर पावरफुल मोर ग्रेटर हो गए वो महाजनपदास हो गए। और बेसिकली उस टाइम में टोटल कितने जनपदास थे, वो सोलह जनपदास थे, महाजनपदास थे सॉरी। और उसके बाद से हम लोगों ने पढ़ा कि वर्ण व्यवस्था क्या होती है। उसके बाद से हम लोगों ने पढ़ा कि कैसे जो है वहाँ पे एग्रीकल्चर में चेंज आया। और देखिए दीर्घ निकाय मैंने एक वर्ड पढ़ा तो वो आप लोग उसका मतलब जान जाइए कि वो क्या है। ये बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक के सूत्र पिटक का प्रथम निकाय है क्या, दीर्घ निकाय। दीर्घ निकाय में कुल इतने सूत्र हैं, ये लंबे सूत्रों का संकलन है। इन सूत्रों के आकार दीर्घ यानी लंबे हैं, इसीलिए इसे इस निकाय को दीर्घ निकाय कहा जाता है। यानी कि जो अलेक्जेंडर का इन्वेशन है वो किस में दिया हुआ है, दीर्घ निकाय में दिया हुआ है। और दीर्घ निकाय और ये सारी चीज़ें कब आई हैं, two thousand three hundred years ago. और उसके बाद से जो गन्स और सा-, और संघास है उनका एंड कब हुआ था, तो अबाउट फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स अगो। तो ये छोटी छोटी चीज़ें थी जो हम लोगों ने इसमें पढ़ी। I hope मैंने वीडियो में सब कुछ आपको बता दिया तो आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अब हम लोग आ जाते हैं इसके ट्रू और फॉल्स पे जो अभी आ जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें थी जो हम लोगों ने पढ़ ली। और इलेवन चैप्टर तो it will take little bit more time to complete, so आप लोग बिल्कुल मत घबराइए, हम लोग धीरे धीरे पढ़ लेंगे। I hope geography का और जो सिविक्स का मैंने जितने भी चैप्टर्स पढ़ाए हैं वो आप लोगों ने उसका वीडियो देखा होगा, आप लोग को चीज़ें समझ में आ रही होंगी। और अब हम लोग बहुत पेडागॉजी भी हम लोगों ने ख़त्म करनी है, तीन चैप्टर है वो मैं पढ़ा दूंगी, then six का हम लोगों ने ख़त्म कर लिया। इसके बाद हम लोग अब बहुत टाइम नहीं है तो हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जितने भी हैं उन सबको रिविजन करेंगे। सो ये था आज के लिए सारा चैप्टर्स तो था। अभी कुछ इसमें ट्रू फॉल्स भी आएँगे। आई थिंक मैंने इसमें हाँ डाला तो है ट्रू फॉल्स। उसके बाद से क्या होगा कि इस और इलेवेंथ चैप्टर तक ख़त्म होते होते हम लोग कुछ वन टू फिफ्थ में भी जो बेसिकली जो आते रहते हैं, जैसे एनवायरनमेंट हो गया और साइकोलॉजी हो गया, उसको भी थोड़ा बहुत देखेंगे ताकि हम लोग वन टू फिफ्थ को भी अच्छे से क्लियर कर लें और सिक्स टू एट को भी। तो ये छोटे छोटे प्रयास हैं जो आप लोग को बहुत अच्छे लगे होंगे आई होप। और मैंने पोएम्स की भी वीडियो डाली है तो आप उसे भी जाइए, आप उसको देखिए, वो अच्छी लगेंगी। थोड़ा बहुत एंटरटेन होना भी ज़रूरी है पढ़ाई के दौरान। तो ये सारी चीज़ें थी जो हम लोग ने इसमें ख़त्म की हैं। और हाँ, कभी कभी फिल इन द ब्लैंक्स भी आ जाता है, मैच द फॉलोइंग भी, तो वो अब देखिए यहाँ पे इसमें ट्रू एंड फॉल्स ही था, फिल इन द ब्लैंक्स और मैच द फॉलोइंग नहीं था। तो अब आप जब चैप्टर पढ़ लेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ये देखिए, Rajas who let the Ashwamedha horse pass through their lands were invited to the sacrifice. तो क्या ये ऐसी बात थी, ट्रू है या फॉल्स है? तो ये एकदम ट्रू बात है। The charioteer sprinkles sacred water on the king, तो ये भी सही बात है कि उन पे जो है सैक्रेड वाटर जो है मतलब कि पवित्र जल उन पे छिड़का जाता था राजाओं पे। या तो कुछ राजा थे जो खुद बिग सेक्रीफाइसेस करते थे, या कुछ राजा ऐसे थे जो खुद बैठ के देखते थे उन बिग सेक्रीफाइसेस को और उन्हें कोई और करता था। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम लोग ने पढ़ा, तो ये भी ट्रू स्टेटमेंट है। Archaeologist have found palaces in the settlements of the Janapadas. तो ये भी ट्रू बात है कि आर्कियोलॉजिस्ट ने कहाँ पे जब जनपदास वो वो तो जनपदास में यही दिया हुआ था ना कि जहाँ उन्होंने पैर रख दिया तो उसका मतलब वो सेटलमेंट हो गया, तो ये भी ट्रू है। Then pots to store grain were made of painted grey wares. हाँ, उस टाइम के ज़माने में उन सबको वुडन जो मिट्टी के जो बनाए जाते थे पॉट्स, उनको हम पेंटेड ग्रे वेयर्स कहते थे। उनकी खासियत की या तो वो लाइन से बने होते थे या फिर उसमें ज्योमेट्रिक शेप पे थे। Then it's also true. Then E is many cities in Mahajanapadas were forfeited. तो जितनी भी सिटीज़ थी महाजनपदास में वो फॉरफिटेड थी, तो ये एकदम सही बात है। क्यों, किससे फॉरफिटेड थी? या तो या तो वो वुडन वॉल से या फिर स्टोन से या फिर अगर उन्हें कुछ और भी जो मजबूत लगता था उन सारी चीज़ों थे वो सब कुछ फॉरफिटेड थी। उसके बाद से हम लोग ये तो ये सब कुछ हुआ जो ट्रू फॉल्स में, इसमें तो सारी चीज़ें हैं वो सारी ट्रू हैं, तो आप बहुत लकी हैं कि ट्रू है अगर, क्योंकि कभी कभी कुछ चीज़ें फॉल्स भी हैं बट इसमें फॉल्स नहीं है, तो इट्स सारी चीज़ें। तो ये सब कुछ है जो हम लोगों ने सारी चीज़ें पढ़ ली। So that's it for today. I hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा, तो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे पढ़ते रहिए। अब हम लोग इसके नेक्स्ट चैप्टर पे आएंगे। हाँ।